Hello everyone, welcome to teacher education. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी क्लासेस कंप्लीट वॉच करते होंगे। क्लासेस थोड़े दिन बाद आई हैं, उसके लिए सॉरी। अब से क्लासेस आप लोगों को रेगुलर मिलेगी। आप सभी लोग देख सकते हैं कि आज Science के जो सब्जेक्ट है या पेपर है उसकी थर्ड क्लास है, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं अनुकूलन के प्रकार के बारे में। पिछली दो क्लासेस जिन्होंने नहीं देखी है पहले उसको एक बार आप देख लें तो ज़्यादा समझ में आएगी। पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि अनुकूलन के अंतर्गत जो परिवर्तन आते हैं, जैसे शरीर के बनावट में, सिर में, पैरों में, उंगलियों में, पूंछ में, त्वचा में, ये सारी चीज़ों को हम लोगों ने पढ़ा था। तो वो एक बार आप लोग देख लेंगे तो ये ज़्यादा समझ में आएगा। अनुकूलन की परिभाषा हम लोगों ने पढ़ी थी। अनुकूलन का मतलब होता है हमारे शारीरिक, मानसिक या जीव जंतुओं में ऐसा परिवर्तन जो कि प्रकृति या वातावरण के अनुसार होता है, या ऐसे परिवर्तन जो न होते तो शायद वो जीवित न रह पाते। मतलब अगर हमें ठंडी लगती है तो हम अपने शरीर को अधिक से अधिक ढकने की कोशिश करते हैं। ये एक तरीके का अनुकूलन है कि वातावरण में जैसी सिचुएशन है वह उसमें ढलने की एक प्रक्रिया है। ये आप लोग समझ गए होंगे, पिछली क्लास में मैंने डिटेल में बताया है। आज हम लोग जानेंगे जीव जंतु किस प्रकार से वातावरण में रहते हैं तथा उनका स्वभाव कैसा है। इस आधार पर अनुकूलन निम्नलिखित प्रकार के हो सकते हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ही आते हैं जैसे पिछली क्लास हम लोगों ने देखा था, तो आपके एग्जाम में ऐसे पूछे जा सकते हैं कि जो अनुकूलन में किन किन बॉडी पार्ट्स में परिवर्तन होता है, तो ये सब आप लोग जाने रहेंगे तो फैक्चुअल है। उसी तरीके से पूछा जाएगा कि अनुकूलन के प्रकार, तो आपको ये बताना पड़ेगा। अगर आप इसमें चार प्रकार ही लिख देते हैं तो आपको कंप्लीट मार्क्स मिलेगा। जैसे पहला है दौड़ने के लिए उपयुक्त। यहाँ पे इंग्लिश भी लिखा है, लेकिन आपको इंग्लिश से कोई उसमें आपको लिखना होता नहीं है। आप चाहें तो कर्सोरियल एडाप्टेशन, आ, इसको अनुकूलन को एडाप्टेशन कहते हैं, ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। यहाँ पे देखिए पहला क्या परिवर्तन है या अनुकूलन का क्या प्रकार है। देखिए ऐसे जंतु तो पृथ्वी पर तेज दौड़ने वाले स्वभाव के होते हैं, उनमें जो तेज स्वभाव के दौड़ने वाले होंगे तो उनके पैर जो होंगे काफ़ी मजबूत होंगे, उनमें काफ़ी ऊर्जा होगी। जैसे घोड़ा, एंटीलोप मतलब बारहसिंघा, आप देखते होंगे बारहसिंघा, हिरण, हिरण भी आ जाएगा इसमें। ये क्या है, ये ऐसे जीव हैं जो कि पृथ्वी पर तेज दौड़ने वालों की कैटेगरी में आते हैं। और भी आते हैं जैसे शेर है, चीता है, ये सारे जो तेंदुआ है, ये सारे आ रहे हैं। लेकिन आप यहाँ देखेंगे कि इनके शरीर की बनावट बाकी जानवरों की तुलना में अलग होगी, क्योंकि ये जब तेज दौड़ने वाले होते हैं तो इनमें जैसे उनके जो खूर होते हैं वो अलग तरीके के बने होते हैं, ये भी हम लोग देखेंगे। दूसरे अनुकूलन के प्रकार में आप देखेंगे गड्ढा खोदने में उपयुक्त। कुछ ऐसे जीव जंतु होते हैं जो कि आप देखते होंगे कि वो आ, कोई ज़मीन है उसको खोद के अंदर रहते हैं, ज़मीन के अंदर भी रहते हैं। जैसे आप देखिए इस प्रकार के तंतु अधोभूमिक, अधोभूमि का मतलब अंडरग्राउंड जीवन निर्वाह के लिए गड्ढे खोदते हैं।
हमारे धरती पे कुछ ऐसे भी जीव हैं जो लोग अपना घर बनाने के लिए, आप ऐसे समझ सकते हैं, घर के लिए वो गड्ढे खोद के रहते हैं। जैसे चूहे, कीट भक्षा जो स्तनधारी है जिसमें छुछुंदर होती हैं, जो ऐसे जानवर जो होते हैं, केचुआ हो गया, ये सब, हालांकि केचुआ दूसरे में आ जाएगा, लेकिन चूहे हो गए, खरगोश हो गया, यहाँ पे खरगोश आप लिख लेंगे। तो ये क्या है कि यहाँ पे खरगोश लिख लेंगे। खरगोश ऐसे जीव जो कि ये क्या है, ये इनके अनुकूलन के प्रकार हैं, वो अगर उसमें नहीं रहेंगे तो शायद वो जीवित न रह पाए। तो ये, ये उनके प्रकार हैं, इसलिए इस टॉपिक का नाम ही है अनुकूलन के प्रकार। यहाँ तक समझ में आया? तो अगला देखते हैं, जलीय अनुकूलन, एक्वाटिक एडाप्टेशन को क्या कहते हैं। जलीय, जैसा नाम से ही लग रहा है, जल में रहने रहने के लिए जो उपयुक्त जंतुओं में, जैसे आप यहाँ देख पाएंगे कि एक है जो स्थल पे रह रहे हैं, जो दौड़ने के लिए उपयुक्त है, जो गड्ढे में रह रहे हैं मतलब गड्ढा खोदने के लिए उपयुक्त है, हालांकि रह तो जमीन पे ही रहे हैं लेकिन जमीन के अंदर रहने की प्रवृत्ति है उनकी। कुछ जंतु हैं जो जल में रहने की प्रवृत्ति है, जैसे मछलियाँ, सारी मछलियाँ जल में रहती हैं, व्हेल, सायरन, सारे ये मछलियों के ही प्रकार हैं। ठीक है, तो ये इन जीवों को हम लोग जलीय अनुकूलन के प्रकार के जीव कहते हैं, ये ध्यान रखना। चौथा एक प्रकार आता है चढ़ने में उपयुक्त अनुकूलन। अब ऐसे कौन से जीव हैं जो कि चढ़ने का मतलब है चाहे पेड़ है, दीवार है या पहाड़ है, उन पे वो चढ़ सकते हैं। जैसे देखिए ये जंतु जो होते हैं, इस प्रकार के जंतु, ये क्या होता है, वृक्षों, दीवारों, चट्टानों पर चढ़ने के लिए उपयुक्त होते हैं। जैसे सरीसृप। सरीसृप का मतलब क्या होता है, जैसे आप सांप हो गया, सांप की जितनी भी अलग अन्य प्रजाति हैं, सरीसृप जो जमीन पर रेंग के चलते हैं। पक्षियां हो गई, पक्षियां में भी इसमें आती हैं कुछ। तो ये जो ये जो प्रकार है इनका आप देख सकते हैं, ये चढ़ने के लिए ये उपयुक्त होते हैं। इनके पैर भी उसी तरीके से होंगे, इसमें नाखून होंगे थोड़े से, मतलब ऐसे होंगे कि वो जमीन को, जैसे आप छिपकली, छिपकली भी सरीसृप ही प्रजाति में आती हैं, जो छिपकली हो गई, इनके नाखून जो होते हैं वो बहुत ही शार्प होते हैं, बहुत ही तेज होते हैं, जिससे वो आप देखेंगे कि दीवार अगर प्लेन दीवार है तो उस पर भी वो चल लेते हैं। तो ये उनका एक अनुकूलन का प्रकार है। उसके बाद वायवीय अनुकूलन, जिसको आप एरियल एडाप्टेशन कहते हैं या वोलेंट एडाप्टेशन कहते हैं। वायु में रहने वाले जंतुओं में प्रमुख पक्षी, अब इनमें क्या होगा, इसमें आप अंतर देखेंगे, जैसे चमगादड़, वायु में रहने वाले चमगादड़ जैसे स्तनधारी भी वायु में ही आते हैं, और भी जीव आ जाते हैं, जैसे आप कबूतर कह लीजिए, चील कह लीजिए, ये जो वायु में रहते हैं। तो इनके क्या होंगे, इनके पंख होंगी, जो बिना पंख के कोई भी जीव जंतु हवा में उड़ नहीं सकता है, तो ये भी उनके अनुकूलन का एक प्रकार है। उसके बाद एक और प्रकार है गुफा एवं गहरे समुद्र में उपयुक्त अनुकूलन। कुछ जंतु जो है वो गुफा में रहते हैं और समुद्र की गहराइयों में रहते हैं। कुछ ऐसी मछलियों की प्रजातियां हैं या समुद्री जीव हैं जो कि गहरे पानी में रहते हैं, जैसे केचुआ, सॉरी केचुआ नहीं, आ, आप कछुए को देखेंगे तो कछुआ ज़मीन पे भी रहता है और जब पानी में रहता है तो गहराइयों में भी, बहुत अंदर गहरे पानियों में भी वो मिलता है, कछु कछुओं की जो और अन्य प्रजातियां होती हैं। उसके बाद आता है मरुस्थल के उपयुक्त अनुकूलन, जो कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में कई बार आता है। डेजर्ट एडाप्टेशन, डेजर्ट एडाप्टेशन का मतलब है कि ऐसे जीव जो कि मरुस्थल में रहते हैं। मरुस्थल का मतलब होगा कि जहाँ पे पानी की कमी होगी, इससे आप समझ सकते हैं, सूखा सूखा प्रदेश कह लीजिए। जैसे इसमें ऊंट जो है वो सबसे अप्रोप्रिएट एग्जाम्पल है। आप राजस्थान में देखेंगे, राजस्थान में ऊंट है और वहीं मरुस्थल है, तो ऐसे आप इसको समझ लेंगे। इसके बाद आप देख पाएंगे अगला है कि जलीय पौधों में क्या-क्या लक्षण होते हैं। जो पौधे जल में रहते हैं उनमें क्या-क्या लक्षण होते हैं ये भी आपको जानना पड़ेगा। जैसे जलीय पौधों में शरीर जो होता है कोमल और कमजोर होता है। जो भी जल में रहने वाले जीव होंगे, आप अगर कभी देखेंगे कछुए को देखेंगे, आप मछलियों को देखेंगे, अगर आप मछलियों को टच करेंगे तो वो बहुत ही कोमल स्लिपरी होंगे, मतलब उस पर फिसलन जैसा होगा और बड़े नाजुक होंगे। उसके बाद जो पौधों के शरीर भाग जो होता है वो मृदु तक अधिकता में होता है, मतलब वो बहुत ही कोमल होता है। पत्तियां अगर होंगी तो वो पतली होंगी, कटी फटी होंगी। उसके बाद ये इतना डिटेल में आपको नहीं जाना है, जो इम्पोर्टेंट वो देख लीजिए। इन्हीं लक्षणों के कारण जलीय पौधे जो होते हैं जलीय वातावरण में सफलतापूर्वक जीवन यापन करने में सक्षम होते हैं। उनके जो भी परिवर्तन है वो उनको जीवित रहने में सहायता प्रदान करते हैं। अगर मछलियां, अगर उनकी जो त्वचा होगी वो ख-, अ, मतलब आप कह लीजिए कि, अ, अगर ऊबड़ खाबड़ होगी, प्लेन नहीं होगी, तो उनको स्विम करने में, मतलब उनको तैरने में प्रॉब्लम होगी। तो उनका आकार भी मछलियों का आप देखोगे तो एकदम कुछ इस तरीके से होता है, आगे पतला होगा फिर पीछे चौड़ा होता जाएगा, मतलब जैसे मछलियाँ बना लो इस तरीके से कुछ ऐसे आकार में वो बटे होती हैं मछलियाँ, फिर आगे मुंह जो पतला होगा। ये इनका एक अनुकूलन का प्रकार है, मतलब इन्होंने अपने शरीर को ऐसा ढाल लिया है कि ये पानी में तेजी से तैर सकते हैं और अपना मतलब भोजन के लिए भी। और बहुत से ऐसे जीव होते हैं कि जिनके मतलब स्पेसिफिक तरीका होता है शिकार करने का, जिसका मतलब है कि वो अपने खाने के लिए अलग तरीका अपनाते हैं, वो जीवों को मारने का अलग त-, तरीका अपनाते हैं, उसको हम लोग आगे देख लेंगे, पढ़ेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपसे पूछा जाता है कि जलीय पौधों के नाम बताइए जो जल में रहते हैं, तो कुमुदनी, कमल, हाइड्रिला, सिंघाड़ा, ये ऐसे चार प्रमुख हैं जो कि जल में पाए जाते हैं। आप कुमुदनी और कमल दो उदाहरण हमेशा के लिए याद रखेंगे। उसके बाद बात आती है मरुस्थली मरुस्थल भी स्थलीय वातावरण का एक रूप है। हाँ, ध्यान रखेंगे, तीन वातावरण की हम लोगों ने बात की थी, एक स्थलीय, एक उसके बाद हमने वायवीय और एक जलीय। जो मरुस्थल होता है यह स्थलीय का ही भाग है, जहाँ पे सूखा प्रदेश जैसा मैंने बताया। लेकिन इससे कई बार क्वेश्चन आए हैं प्रीवियस ईयर में, इसलिए मैं इसको हाईलाइट करा दिया हूँ। यहाँ आप देख पाएंगे जंतुओं के नाम आपसे पूछा जाएगा, मरुस्थल में रहने वाले जंतु कौन से हैं, तो ऊंट है, गिरगिट है और छिपकली। ये वे जंतु हैं जो मरुस्थल में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, या वहाँ के लिए ये कह सकते हैं कि इनके शरीर में वो सारे परिवर्तन होते हैं कि जो सूखे प्रदेशों में रह सकते हैं। पौधों की बात की जाएगी तो दो पौधों का नाम याद रखेंगे आप, नागफनी, बबूल और खजूर, तीन रख सकते हैं। ये तीनों आपको अभी इसी के जब लास्ट में हम लोग मूल्यांकन देखेंगे तो उसमें ये सारी चीज़ें आएंगी। उसके बाद आप देखेंगे कि मरुस्थल में रहने वाले जंतुओं को अधोलिखित, अधोलिखित का मतलब होता है जो नीचे लिखा गया है, ध्यान रखेंगे, या निम्नलिखित भी हो सकता है। कठिनाइयों पर सामना करना पड़ता है। क्या सामना करना पड़ेगा मरुस्थल में? पानी की कमी होगी, एक बेसिक, तेज धूप और गर्म बालू होगा, कांटेदार और शुष्क पेड़ पौधे होंगे। यहाँ पौधों में नागफनी के बाद, नागफनी आप सभी लोग जानते हैं सबसे अप्रोप्रिएट एग्जाम्पल होता है, और सबसे ज़्यादा नागफनी जो है वो सूखे जगहों पे, आप घर में भी लगाए होंगे तो उसको पानी की आवश्यकता नहीं होती है। उसके बाद ये थोड़े से और चीज़ें हैं, ये आप देख लेंगे, इसमें कुछ ऐसा बेसिक नहीं है, यहाँ पे मैं जैसा कि देख पा रहा हूँ। फिर आती है बात कीटों में उड़ने हेतु अनुकूलन। अब कीटों में और पक्षियों में, इन दोनों में अंतर है। कीट पतंगे जो होते हैं वो आकार में भी छोटे होते हैं और उनका जीवन काल भी वो पक्षियों की तुलना में छोट कम होता है। और क्या अंतर होते हैं और विशेषताएं उसको देख लीजिए। कीट जो होते हैं वो अकशेरुकी प्राणी हैं। अकशेरुकी क्या होता है और कशेरुकी क्या होता है, दो वर्ड आएगा, इसको जान लीजिए। कशेरुकी का मतलब होता है जिनके हड्डियों में बैकबोन नहीं होती है, साथ ही साथ जिनका मस्तिष्क जो जिसका ब्रेन होता है, मस्तिष्क जो होता है वो पूरी तरीके से पूर्णतः विकसित नहीं होता है, जिनका दिमाग जो होता है पूर्णतः विकसित नहीं होता है, उनको अकशेरुकी जो है वो उनका नाम है। और यहीं पे आप कशेरुकी जो है ये प्राणी, ये आपका उनको कहते हैं जिनका ब्रेन जो होता है वेल डेवलप होता है और साथ ही साथ जिनकी बैकबोन होती है, मतलब रीढ़ की हड्डी भी होती है उनके शरीर में, ये ध्यान रखेंगे। उसके बाद आप देखेंगे इनमें क्या प्रमुखता है कीटों में, कि कीटों में एक या दो जोड़ी पंख होते हैं। उसके बाद कीटों का शरीर छोटा वो हल्का होता है। कीट पतंगों का मतलब आप समझ रहे होंगे ना, जैसे कोई, जैसे आप फतिंगों को कह लीजिए, और ढेर सारे जो बरसात में देखते होंगे ढेर सारे कीट पतंगे घर में आ जाते हैं, तो वही हैं, छोटे जीव हैं लेकिन वो उड़ते हैं।
उसके बाद इनके शरीर में श्वास रंध्र होते हैं और जिसकी वजह से ये लोग मतलब कैसे सांस लेते हैं, ऑक्सीजन कैसे लेते हैं, तो इनके लिए श्वास रंध्र नाम की एक ग्रंथि है जिससे ये सांस लेते हैं। उनसे शरीर में हवा बढ़ती है और निकलती है, इसी कारण इनका शरीर हल्का हो जाता है। जैसे तितलियाँ, मधुमक्खी, घरेलू मक्खियाँ, ये सारी जो एग्जाम्पल हैं ये कीटों के एग्जाम्पल हैं। पक्षियों की बात कर ली जाए तो सभी पक्षियों में यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि सभी पक्षियाँ जो होती हैं उसमें कशेरुकी जो है वो प्राणी कहलाते हैं। उसके बाद उड़ने हेतु शरीर में अधोलिखित विशेषताएं भी पाई जाती है। क्या-क्या विशेषताएं हैं? इनके शरीर जो होते हैं वो नौकाकार या धारा रेखित होते हैं, मतलब एक इस तरीके से वेल डिजाइंड होंगे कि आगे चोंच होगी, फिर ऐसे मुंह होगा। मतलब मेरी डिजाइन अच्छी नहीं है लेकिन आप ऐसे समझ सकते हैं, कुछ इस तरीके का होगा जैसे लगेगा कि वो उड़ने के लिए मतलब अप्रोप्रिएट डिजाइन है। जैसे प्लेन बनाई जाती है तो आगे मुंह ऐसा रहता है, फिर दो पंख, इस तरीके से। उसके पास अग्रपाद पंखों में रूपांतरित होते हैं, जो, आ, जो उनका पंख होती है उसी को हम मानते हैं उनका आगे वाला हाथ, जो पैर जो जिस पे वो बैठते हैं उसको हम पीछे वाला उनका हाथ मानते हैं, ये समझ लीजिएगा। और वही पंख उनके उड़ने, उड़ने में सहायता प्रदान करते हैं। अस्थियां खोखली होती है, मजबूत और वायु से भरी होती है, जिससे उनका शरीर हल्का हो जाता है। ये इनके में भी शरीर में हड्डियां पाई जाती हैं, लेकिन वो हड्डियां हल्की होती हैं और हल्का होने की वजह से ही वो पक्षियां उड़ पाती हैं। और जो पक्षी जितनी हल्की होंगी वो उतना, इसमें यह भी मैटर करता है कि उनके पंख कितने बड़े हैं, लेकिन जो जितनी हल्की होंगी वो उतने ऊपर तक उड़ती हैं। उसके बाद यहाँ इसमें पॉइंट है, फेफड़े में वायु कोश जुड़े होते हैं जिसमें हवा भरी होती है। ये उड़ते समय शरीर को हल्का रखते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। और जब उड़ते हैं तो जैसे हम लोग पानी में तैरते हैं, अगर आप में से लोग तैरना जानते होंगे तो आप देखते होंगे जब हम तैरने जाते हैं तो हमें, हम खुद भी फील करते हैं कि हम हल्का हैं, वो तो पानी पे होने की वजह से। और उसी तरीके से वो जब उड़ते हैं तो वो अपने को हल्का महसूस करते हैं और शरीर को हल्का रखते हैं। जैसे तोता, गौरैया, कबूतर, कौवा, फाख्ता, ये सारे इतने जीव हैं, कोयल, आप ढेर सारे चील बाज, जितने भी ये सारे एग्जाम्पल आप लोग पक्षियों में ले सकते हैं। तो ये छोटा सा पोर्शन था कि कितने प्रकार हैं अनुकूलन के, वो हमने देख लिया। इन पॉइंट्स को आप सभी लोग नोट कर लेंगे। PDF आप लोगों को कुछ देर में टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, उस पर जाके आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे। कुछ मूल्यांकन प्रश्न है, ये आप सभी लोग इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट, जब स्क्रीनशॉट नहीं PDF मिल जाएगा उसमें करिएगा। सजीव वस्तुएं बताइएगा, मरुस्थल में पाए जाने वाले निवास करने वाले जंतु बताइएगा, ये आप एग्जाम्पल ये आप सभी लोगों को बताना है। उसके बाद कुमुदनी एक स्थलीय पौधा है, सत्य या असत्य, तो कुमुदनी का किसका एग्जाम्पल है मैंने अभी बताया। उसके बाद तैरने वाले जलीय पौधों का नाम बताइए। फिर उसके बाद शरीर, मछलियों का शरीर जो नाव के आकार का होता है, ऐसा क्यों? क्योंकि वो उनको तैरने में सहायता प्रदान करता है। ये सारी चीज़ें। ऊँट जो है रेगिस्तान में रहने के लिए उपयुक्त क्यों है? क्योंकि वो आ, एक बार पानी पीने पे लगभग 10 से 15 दिन तक रह सकता है और उसकी बनावट भी उस तरीके से, उसके जो खूर हैं वो जो रेगिस्तान की रेतें होती हैं उसमें धंसते नहीं हैं, मतलब वो गद्देदार होते हैं। ये आप पढ़े भी होंगे और थोड़ी सी बेसिक जानकारी ये आपसे यहाँ पे पूछी गई है। आई होप आज की ये क्लास आप लोगों को समझ में आई होगी। कोई भी डाउट हो, कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या हम जब लाइव आते हैं तब भी आप अपने क्लासेस की जितनी भी क्वेरीज हैं, डाउट हैं, पूछ सकते हैं। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and.